आज मैं आपको सिर्फ पाँच मिनट में दही जमाने का इतना अनोखा तरीका बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आप ये तरीका देख के चौंक जाएंगे। और जितनी बारीकी से मैं आपको दही जमाना बताऊंगी फ्रेंड्स, मैं गारंटी देती हूँ आपको यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताया होगा। हम जब दही जमाते हैं तो हमारी दही में पानी क्यों आ जाता है और दही थक्केदार क्यों नहीं बनती है, और जब भी हम जोरन डाल के दही जमने के लिए रखते हैं तो हमारी दही जमती क्यों नहीं है, क्या वजह होती है, सारे डाउट मैं क्लियर करूंगी। तो video को आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, नहीं तो आप दही जमाने से रिलेटेड बहुत सारी बातों को मिस कर देंगे। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। Aakriti ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दही जमाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की दही मैं मिट्टी के कुल्हड़ में जमा रही हूँ। मिट्टी के कुल्हड़ में दही बहुत ही टेस्टी होती है। जैसे हमारे दादी दादा पहले के ज़माने में मिट्टी की कहतरी में दही जमाया करते थे। यकीन मानिए खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता था। अगर आप गांव से होंगे तब तो आपको पता ही होगा, गांव से नहीं होंगे तब तो मुझे नहीं पता। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच दही लिया है। तो फ्रेंड्स, मैं अपने ससुराल में बहुत ही ज़्यादा दही जमाती हूँ, तो मुझे दही जमाने का बहुत एक्सपीरियंस है। बहुत तरीके से मैंने दही जमाया है और बहुत सारा तरीका मैंने यूट्यूब पे अपलोड भी कर रखा है। तो आप देखना चाहते हैं तो वहाँ पर जाकर मेरी दही जमाने की रेसिपी को देख सकते हैं। आधा लीटर मैंने दूध लिया है, इसको भी मैंने गर्म कर लिया। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मिट्टी के कुल्हड़ को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया, आप देख सकते हैं। और थोड़ा-थोड़ा दही लेके इस तरह से उल्टे चम्मच में और इसमें इस तरह से लगा देंगे। और अब यहाँ पर एक बात को आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि आपको जो दही लेना है उसमें पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आप दही में डालेंगे दही तो आपकी जम जाएगी पर उसमें से पानी रिलीज हो जाएगा। और दही आपको बिल्कुल भी खट्टा नहीं लेना है, क्योंकि आप जब खट्टा दही लेंगे तो दही भी खट्टी ही जम के तैयार होगी। और जब दही आप खट्टी नहीं लेंगे, दही मीठी रहेगी तो आपकी दही भी मीठी ही जम के तैयार होगी। और फ्रेंड्स, यकीन मानिए आप बिना चीनी के भी कितना सारा दही वैसे ही खा लेंगे, आपको इतना अच्छा लगेगा खाने में और आपके चीनी की भी बचत हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, हमें इसी तरह से सारे मिट्टी के कुल्हड़ में दही लगा लेना है। अगर आपके पास मिट्टी का कुल्हड़ नहीं है या फिर आप मिट्टी के कुल्हड़ में दही नहीं जमाना चाहते हैं तो आप किसी भी गिलास में, कटोरी में बहुत ही आसानी से दही जमा सकते हैं। छोटे-छोटे गिलास में, कप में दही कैसे जमाएं, मैंने इसका video अपने चैनल पे अपलोड कर रखा है, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए, सारे कुल्हड़ में मैंने दही लगा लिया है। तो अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर आधा लीटर दूध लिया है, इसको अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब आपको यहाँ पर क्या ध्यान रखना है कि आपको जो भी दूध लेना है गाढ़ा दूध लेना है, उसमें पानी नहीं रहना चाहिए। फ्रेंड्स, अक्सर सभी के घर पे दूध आता है तो उसमें थोड़ी बहुत पानी की मिलावट ज़रूर रहती है, तो आप दूध को अच्छी तरह से गर्म कर लें ताकि उसमें का पानी ख़त्म हो जाए। नहीं तो जब हम दही जमाएंगे तो उसमें से पानी रिलीज होता है, तो वही पानी होता है जो एक्स्ट्रा दूध में पड़ा होता है। तो आप दूध को अच्छी तरह से गर्म कर लें। अगर आपको लगे कि दूध में पानी नहीं है तभी आपको दूध को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और फ्रेंड्स, मैंने जो दूध लिया है वो बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है, मैंने गर्म करके इसको रख दिया था थोड़ा ठंडा होने के लिए। ये थोड़ा-थोड़ा गर्म है, जो हम उंगली डालते हैं दूध में तो हमारी उंगली नहीं जलती है, बिल्कुल उतना ही गर्म हमें दूध चाहिए।
तो ये देखिए मैंने सारे कुल्हड़ में दूध को ऐड कर लिया है। और ये देखिए थोड़ा दूध बच गया है तो हम इसको दही में ऐड कर लेंगे। और दूध ऐड करने के बाद फ्रेंड्स हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा बिल्कुल पतला सा दही बन के तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप दूध ऐड करके दही में डालेंगे ना तो बहुत ही अच्छी और बहुत ही परफेक्ट हमारी दही जम के तैयार होगी। तो एक एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर दूध को बहुत अच्छी तरह से गर्म नहीं किया है, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि जब दूध में पानी रहता है तो दही से कैसे पानी रिलीज होता है।
तो फ्रेंड्स, ये सारे काम करने में आपको सिर्फ पाँच मिनट लगेगा और दही आपकी इतनी परफेक्ट जमेगी कि मैं क्या बताऊँ।
और इसमें एक एक चम्मच दही डालने के बाद फ्रेंड्स हम इसको ढक के रख देंगे पूरी रात, क्योंकि अभी रात का समय है। आप इसको पाँच से छः घंटे के लिए भी रख सकते हैं। बिल्कुल इसको हिलाना डुलाना नहीं है, पर मैं इसको ओवरनाइट रख दे रही हूँ। और फ्रेंड्स, जोरन में मैंने जो थोड़ा सा दूध डाल के अच्छी तरह से मिक्स करके तब दूध में एक एक चम्मच ऐड किया है ना, आप इस तरीके से करेंगे तो वो जो जोरन होता है अच्छी तरह से दूध में घुलेगा और दही हमारी बहुत ही परफेक्ट जम के तैयार होगी। अगर आपने पहले कभी भी दही नहीं जमाया है फिर भी आपसे पहले बार में ही परफेक्ट जमने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत रात हो गई है, अब हम सोने चलते हैं, सुबह चेक करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सुबह हो चुकी है और हम अपना दही चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही परफेक्ट हमारी दही जम के तैयार हो चुकी है। और फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया था, दूध को मैंने अच्छी तरह से गर्म नहीं किया था, तो ये देखिए इसमें हल्का हल्का पानी भी रिलीज हो गया है। पर दही हमारी सारी की सारी ही परफेक्ट जमी है। और फ्रेंड्स, जो छोटे छोटे गिलास में कप में दही जमाने का video मैंने अपलोड कर रखा है, उसको आप जाके देख लीजिएगा। बिल्कुल पत्थर जैसी गाढ़ी दही मैंने जमाई है और गिलास को पूरा उल्टा करके दिखाया है, बिल्कुल भी दही टस से मस नहीं हुई है। और फ्रेंड्स, आप ये कुल्हड़ वाली दही एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और फ्रेंड्स, जब भी आपके घर पे मेहमान आए तो आप ये कुल्हड़ वाली दही जमा के उनके खाने के साथ ज़रूर सर्व करिएगा। मैं गारंटी देती हूँ फ्रेंड्स, आपके मेहमान के खाने के साथ ये दही चार चाँद लगा देगा। आपके मेहमान आपसे एक बार ज़रूर पूछेंगे कि ये दही आपने कैसी जमाई है। और फ्रेंड्स, अक्सर हमारे घर में बहुत सारी रेसिपीज़ में दही की ज़रूरत पड़ती है, तो थोड़ी बहुत दही हम कटोरे में, गिलास में इस तरीके से जमा के यूज कर सकते हैं। तो कैसी लगी मेरी ये आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरी video पहली बार देख रहे हैं और मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ताकि हम कोई भी video अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और Aakriti ki rasoi को अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगली video में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।